बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रीति। बुलेटिन की शुरुआत सुबह नौ बजे के हेडलाइंस के साथ। संसद के दोनों सदनों में विशेषाधिकार हनन का नोटिस विचाराधीन। विपक्ष आज फिर से उठा सकता है मुद्दा। जेएनयू छात्र करेंगे संसद तक मार्च। जीवन रक्षक दवाओं पर सीमा शुल्क छूट खत्म करने पर सख्त राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, वित्त और स्वास्थ्य मंत्रालय को नोटिस, चार हफ़्ते में मांगा जवाब। आईपीएल के पूर्व कमिश्नर ललित मोदी को भारत लाने की तैयारी, ब्रिटेन से प्रत्यर्पण के लिए ईडी को अदालत से मिली मंजूरी, विदेश मंत्रालय के ज़रिए आगे की कार्रवाई। अमेरिका में राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए 11 राज्यों में डाले गए वोट, हिलेरी क्लिंटन को छह जबकि ट्रंप को पाँच में जीत, टेक्सास में हारे बर्नी सैंडर्स। और एशिया कप के फाइनल में पहुँची टीम इंडिया, श्रीलंका को पाँच विकेट से हराया, विराट कोहली बने प्लेयर ऑफ़ द मैच. सबसे पहले बात संसद सत्र की, उसके कामकाज की। संसद के दोनों सदनों में आज विशेषाधिकार हनन के नोटिस का मसला उठ सकता है। विपक्ष ने रोहित वेमुला के मसले पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के बयान पर विशेषाधिकार हनन का नोटिस दिया है। फ़िलहाल ये नोटिस सभापति के पास विचाराधीन है। कांग्रेस और बीएसपी ने कल भी विशेषाधिकार हनन का मुद्दा उठाया था। इसके अलावा एआईएडीएमके ने पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री पी चिदम्बरम के बेटे कार्ति चिदम्बरम के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। इन मुद्दों पर कल सदन की कार्यवाही कई बार स्थगित करनी पड़ी।
Now, report of the committee.
Rajya Sabha में मंगलवार को सदन की कार्यवाही शुरू होते ही एआईएडीएम के सांसदों ने सदन के बीच में आकर नारेबाजी शुरू कर दी। इसके चलते सदन की कार्यवाही कई बार स्थगित हुई। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि सत्ता पक्ष के इशारे पर अवरोध किया जा रहा है। सदन में राज्यसभा में विपक्ष के नेता गुलाम नबी आज़ाद ने सदन में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के खिलाफ विशेषाधिकार हनन के प्रस्ताव का मुद्दा उठाया। दूसरे दलों ने भी कांग्रेस का इस मामले में समर्थन किया।
Deputy Chairman, to accept our privilege against Union HRD Minister. And it is not once. She has Misled the people of this country.
और ये जल्दी से जल्दी प्रिविलेज जो है उसको आप स्वीकार करिए और इस देश में जो सब कुछ गलत चल रहा है उसका रास्ता निकालने का काम करिए।
वहीं सरकार ने विपक्ष के इस कदम पर आपत्ति जताई।
जहां तक सवाल है प्रिविलेज मोशन का, उसकी एक प्रक्रिया होती है, उसका एक नियम होता है, उसकी एक सिस्टम होता है, उसके तहत जो प्रिविलेज मोशन आपने दिया होगा या ऑनरेबल मेंबर्स और हैं उन्होंने दिया होगा, उसके बारे में चेयर डिसाइड करेगी।
उपसभापति पीजे कुरियन ने सदन को जानकारी दी कि विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव सभापति के पास विचाराधीन है।
There is a procedure. We have to comply with that procedure. And therefore, the notice is under the consideration of the Honorable Chairman.
सदन में एआईएडीएमके के विरोध के चलते सदन की कार्यवाही बुधवार तक के लिए स्थगित कर दी गई। इस बीच कार्ति चिदम्बरम ने इस मामले में सफाई दी है। पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम के बेटे कार्ति पर गैर कानूनी तरीके से पैसे कमाने का आरोप है। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय मंत्री रामशंकर कठेरिया के विवादित बयान को लेकर कल संसद में गतिरोध दिखा। कांग्रेस ने इस मामले में प्रधानमंत्री से सफाई मांगी। बीएसपी समेत दूसरे दलों ने कठेरिया के इस्तीफे की मांग की। वहीं राज्य मंत्री कठेरिया ने आरोपों से इनकार किया है।
केंद्रीय मंत्री रामशंकर कठेरिया के विवादित बयान पर संसद के भीतर अवरोध और सड़क पर विरोध प्रदर्शन हुआ। कांग्रेस ने इस मामले में प्रधानमंत्री से संसद में बयान देने की मांग की। बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने रामशंकर कठेरिया को मंत्रिमंडल से हटाने की मांग की है।
बेहतर यही होगा वो कार्रवाई करें और सदन चल रहे हैं, हमारा इस वक्त बजट का सेशन चल रहा है, लोकसभा में राज्यसभा में उनको बताना चाहिए कि मैंने क्या कार्रवाई की।
इसकी हम कड़े शब्दों में निंदा करते हैं और केंद्र की सरकार से हम ये मांग करते हैं कि संबंधित मंत्री के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। प्रधानमंत्री जी से हमारा ये कहना है कि वो इनको अपनी सरकार से बर्खास्त करें।
दूसरे दलों ने भी केंद्रीय मंत्री रामशंकर कठेरिया के बयान की निंदा की है।
उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इस तरह के मंत्री को मंत्रिमंडल में नहीं रखना चाहिए। आगरा में मुकदमा भी कायम हुआ है लोगों के खिलाफ।
वो तो रोज ये बयान करते हैं, रोज और कोई ना कोई रास्ते से यानी एक तरह से देश सुकून में है, वो चैन में न रहे।
केंद्रीय मंत्री वेंकैया नायडू ने कहा है कि सभी को संविधान और कानून का पालन करना चाहिए।
Everybody follow the constitution, follow the rules. इसमें बहस करने का विषय है ही नहीं, मुझे मालूम भी नहीं उन्होंने क्या कहा, क्या किसने क्या लिखा वगैरह।
वहीं रामशंकर कठेरिया ने भड़काऊ भाषण और किसी समुदाय का नाम लेने से इनकार किया है।
बयान की बात है जो इंडियन एक्सप्रेस में छपा है, पूरी तरह असत्य है और रामगोपाल जी ने बिना सीडी देखे और ऐसा बयान दिया है तो ये बहुत और चिंता की बात है।
कठारिया पर कुछ दिन पहले आगरा में एक वीएचपी कार्यकर्ता की शोक सभा के दौरान आपत्तिजनक बयान देने का आरोप लगा है। विपिन चौहान, Rajya Sabha TV.
देशद्रोह के आरोपों में गिरफ्तार जेएनयू छात्र संघ अध्यक्ष कन्हैया कुमार, उमर खालिद और अनिर्बान की रिहाई की मांग को लेकर जेएनयू छात्रों ने आंदोलन तेज करने का आह्वान किया है, जिसके तहत छात्र आज संसद भवन तक मार्च करेंगे। ये मार्च दोपहर दो बजे शुरू होगा, जो मंडी हाउस से संसद भवन तक होगा। जेएनयू छात्र संघ उपाध्यक्ष शेला राशिद शोरा के मुताबिक देशद्रोह के आरोपों के जरिए जेएनयू, हैदराबाद विश्वविद्यालय और दूसरी जगहों पर असहमति को दबाने के विरोध में संसद भवन तक मार्च का आयोजन किया गया है। विरोध मार्च में दिल्ली के अलग अलग विश्वविद्यालयों के शिक्षाविद और छात्र हिस्सा लेंगे। देशद्रोह के आरोपों में कन्हैया की गिरफ्तारी के बाद से ही छात्र आंदोलन कर रहे हैं। देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार छात्र कन्हैया की जमानत याचिका पर आज सुनवाई होगी। इससे पहले कन्हैया की अर्जी पर मंगलवार को सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने दिल्ली पुलिस से कुछ मुश्किल सवाल पूछे थे। इस बीच देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार जेएनयू के छात्र उमर खालिद और अनिर्बान भट्टाचार्य को कल चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। वहीं इस मामले की जांच कर रही दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने इस टीम का गठन किया है, जो इस मामले से जुड़े डायरी की जांच करेगी।
जेएनयू के छात्र उमर खालिद और अनिर्बान भट्टाचार्य की पुलिस हिरासत मंगलवार को खत्म हो गई। दोनों आरोपियों को मजिस्ट्रेट ने 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। वहीं जेएनयू छात्र संघ के अध्यक्ष कन्हैया कुमार की जमानत पर बुधवार को फैसला आना है। सोमवार को दिल्ली हाईकोर्ट में कन्हैया की जमानत अर्जी पर फैसला सुरक्षित रख लिया था। सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने दिल्ली पुलिस से कन्हैया के खिलाफ सबूत मांगे और ये साबित करने को कहा कि नारे लगाने वालों में कन्हैया भी शामिल था। कोर्ट ने यह भी जानना चाहा कि 9 फरवरी को ही एफआईआर दर्ज क्यों नहीं की गई।
आई विटनेसेस हैं जिन्होंने कहा कि कन्हैया ने भी अलगाववादी ये इस टाइप के नारे लगाए हैं उमर खालिद और उसके बाकी साथियों के साथ, और डेमोन्स्ट्रेशन किया है। और बल्कि जो कल्चरल प्रोग्राम था वो जब कैंसिल हुआ तो कन्हैया ने ही ऑब्जेक्शन किया।
जेएनयू विवाद पर एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार ने केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया। उन्होंने आरोप लगाया कि पूरे देश में भय का माहौल बनाया जा रहा है और छात्रों को बेवजह प्रताड़ित किया जा रहा है।
जहाँ इनोसेंट लोगों के ऊपर हमले होते हैं, कानून का एक गैर इस्तेमाल हो जाता है, ऐसे कोई भी स्थिति हो वहाँ प्रधानमंत्री कभी बोलते नहीं। इनकी मन की बात में इसमें उन्हें ऐसी इम्पोर्टेंट इश्यूज को जगह नहीं है।
जेएनयू में 9 फरवरी को एक कार्यक्रम में देश विरोधी नारे लगने का आरोप है। पुलिस ने कन्हैया समेत छह छात्रों पर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया है। विपिन चौहान, Rajya Sabha TV.
कांग्रेस ने मुरथल में जाट आंदोलन के दौरान कथित गैंगरेप के मामले की न्यायिक जांच की मांग की है। राज्यसभा में सांसद कुमारी शैलजा ने शून्यकाल के दौरान ये मुद्दा उठाया। इधर पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने इस मामले पर हरियाणा सरकार को अवमानना का नोटिस भेजा है।
हरियाणा के मुरथल में जाट आंदोलन के दौरान कथित गैंगरेप मामले की हाई कोर्ट की देखरेख में न्यायिक जांच कराने की मांग राज्यसभा में उठी।
असलियत सामने नहीं आ रही है। सर, हम डिमांड करते हैं कि हरियाणा में high court high court high court खुद इसकी इंक्वायरी करे। हम इसकी डिमांड करते हैं कि जुडिशियल इंक्वायरी होना चाहिए, तभी असलियत सामने आएगी।
इस बीच हरियाणा सरकार की ओर से बनाई गई समिति हिंसा पीड़ित जिलों का दौरा करेगी।
उनको समय दिया गया है और उस समय के अंदर अंदर उनको आना चाहिए, ज्वाइन करना चाहिए। नहीं, अगर वो पाए जाएंगे तो यकीनी तौर पर किसी के साथ भी लिहाज नहीं किया जाएगा और सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
इस मामले में पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को अवमानना का नोटिस भेजा है। कोर्ट ने पूछा है कि प्रदेश ने इसके पहले हुए जाट आंदोलन की हिंसा से कोई सबक क्यों नहीं लिया। पिछले महीने हरियाणा में 10 दिन तक चले जाट आरक्षण आंदोलन के दौरान बड़े पैमाने पर हिंसा और लूटपाट हुई थी। रविंद्र सिंह चौहान, Rajya Sabha TV.
शिवसेना ने मंगलवार को हुई एनडीए की बैठक में नहीं बुलाए जाने को लेकर नाराजगी जताई है। पार्टी सांसद अरविंद सावंत ने दावा किया कि इस बैठक के लिए शिवसेना को न्योता नहीं भेजा गया। पार्टी ने इस मसले पर संसदीय कार्य मंत्री वेंकैया नायडू को जानकारी देते हुए नाराजगी जाहिर कर दी है। सावंत के मुताबिक नायडू ने गलती मान ली है, जिस वजह से शिवसेना इस मुद्दे को तूल नहीं देगी। इस बीच शिवसेना नेता संजय राउत ने इसके लिए सीधे तौर से बीजेपी को जिम्मेदार ठहराया है। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी आज राज्य स्तरीय पार्टी नेताओं के साथ बैठक करेंगे। ये बैठक दिल्ली में होगी। बैठक को उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए काफी अहम माना जा रहा है। बताया जा रहा है कि बैठक में 30 से ज्यादा नेता शामिल होंगे। इस बैठक में चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर भी शामिल होंगे।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने वित्त मंत्रालय और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को जीवन रक्षक दवाओं पर उत्पाद शुल्क बढ़ाए जाने को लेकर नोटिस भेजा है। आयोग ने कुछ जीवन रक्षक दवाओं से सीमा शुल्क छूट वापस लेने और कुछ पर उत्पाद शुल्क लगाने से उनकी कीमतों में बढ़ोतरी से संबंधित खबरों पर खुद संज्ञान लिया है और ये नोटिस जारी किया है। आयोग का मानना है कि जब देश में स्वास्थ्य तंत्र कई समस्याओं से जूझ रहा है, ऐसे में दवाओं की कीमत बढ़ने का रोगियों पर सीधा असर पड़ेगा। इसे देखते हुए आयोग ने वित्त और स्वास्थ्य सचिव को चार हफ़्ते में जवाब देने को कहा है। मीडिया में बीते आठ फरवरी को आई रिपोर्ट में कहा गया है कि खतरनाक संक्रमणों से लड़ने वाली एंटीबायोटिक दवाओं पर अब सीमा शुल्क लगाया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक सरकार ने छिहत्तर महत्वपूर्ण दवाओं पर सीमा शुल्क में मिलने वाली छूट को हटा लिया है। इनमें से सैंतालीस दवाएँ आवश्यक दवाओं की राष्ट्रीय सूची में शामिल हैं। आईपीएल के पूर्व चेयरमैन ललित मोदी को ब्रिटेन से भारत लाने की प्रक्रिया शुरू करने के लिए प्रवर्तन निदेशालय को मंजूरी मिल गई है। मुंबई की अदालत ने मंगलवार को आदेश जारी करके ईडी को ललित मोदी के खिलाफ प्रत्यर्पण की प्रक्रिया शुरू करने की अनुमति दी। प्रवर्तन निदेशालय ने ललित मोदी और दूसरों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामलों की जाँच कर रहा है। इस सिलसिले में ईडी ललित मोदी को भारत लाना चाहता है। ब्रिटेन से ललित मोदी के प्रत्यर्पण के लिए निदेशालय ने याचिका दायर की थी। ईडी का कहना है कि ललित मोदी के खिलाफ इंटरपोल के नोटिस का कोई परिणाम नहीं निकल रहा है। अदालत ने इससे पहले इसी मामले में ललित मोदी के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। इसके आधार पर ही पिछले साल ललित मोदी के खिलाफ इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस जारी कर चुका था। निदेशालय के प्रत्यर्पण के आग्रह को अब विदेश मंत्रालय के पास भेजा जाएगा। मंत्रालय से ब्रिटेन के अधिकारियों के पास भेजेगा। दिल्ली पुलिस ने टेरी के पूर्व महानिदेशक आर के पचौरी के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल कर दिया है। आर के पचौरी पर अपने ही दफ्तर में काम करने वाली महिला के साथ यौन उत्पीड़न का आरोप है। इस मामले की अगली सुनवाई 23 अप्रैल को होगी। पुलिस ने 23 लोगों को अभियोजन पक्ष का गवाह बनाया है। इनमें कई टेरी के मौजूदा और पूर्व कर्मचारी हैं।
Now that the police has filed a charge sheet, all I can say is that probably police prima facie found that there was some evidence against Mr. R.K. Pachauri, and that is exactly why they filed the charge sheet.
और फ़िलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, आप बने रहे हमारे साथ।
घटम, प्राचीन दक्षिण भारतीय ताल वाद्य। जब बजता है तो सृष्टि के पाँच तत्वों, धरा, जल, वायु, अग्नि और आकाश के स्वर को इसकी धुन में किया जा सकता है महसूस। घटम पर उंगलियों और हथेली के थाप से उत्पन्न हुई स्वर तरंग पैदा करती है अद्भुत ताल।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केंद्र सरकार के स्टाफ के पुनर्गठन और उनका बेहतर उपयोग सुनिश्चित करने के लिए पाँच सदस्यों का एक कार्यबल बनाया है। कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग में अतिरिक्त सचिव राजीव कुमार इसके अध्यक्ष होंगे। कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा कि समिति को अगले महीने अपनी रिपोर्ट देनी है। उन्होंने कहा कि कर्मचारियों का पुनर्गठन सुशासन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और ये फैसला मोदी सरकार की न्यूनतम सरकार अधिकतम प्रशासन की सोच पर आधारित है। कार्मिक राज्य मंत्री के मुताबिक ऑटोनॉमस संस्थाओं के पुनर्गठन और समीक्षा पर भी विचार किया जा रहा है। ये टास्क फोर्स केंद्र सरकार के अधीन उच्च पदों पर काम कर रहे कर्मचारियों को बेहतर उपयोग को लेकर सिफारिशें देगा। टास्क फोर्स इन पदों की भूमिका और जरूरत पर भी सुझाव देगी। भविष्य निधि पर टैक्स लगाने की घोषणा के बाद मची खलबली पर सरकार ने सफाई दी है। सरकार ने साफ किया कि पीपीएफ पर किसी भी तरह का टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन कर्मचारी भविष्य निधि यानी ईपीएफ में एक अप्रैल के बाद जमा रकम पर मिलने वाले ब्याज पर टैक्स लगेगा। हालाँकि मूल राशि पर छूट जारी रहेगी। इस बीच कर्मचारियों के विरोध के बाद सरकार ने टैक्स प्रस्ताव पर विचार करने का भरोसा दिया है।
सार्वजनिक भविष्य निधि से जुड़े कर प्रस्तावों पर वित्त मंत्रालय ने मंगलवार को स्पष्टीकरण दिया। मंत्रालय ने कहा कि पीपीएफ से पैसा निकालने पर कोई ब्याज नहीं लगेगा।
जो पब्लिक प्रोविडेंट फंड है, पीपीएफ है, उस पे ये जो नया टैक्स का स्कीम है लागू नहीं होगा, वो इसके दायरे के बाहर है। तो जो लोग पीपीएफ में हैं उन लोगों को इस बारे में कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है।
वहीं कर्मचारी भविष्य निधि यानी ईपीएफ के प्रस्तावित कर दायरे में पंद्रह हजार तक वेतन पाने वाले कर्मचारी शामिल नहीं होंगे। 1 अप्रैल 2016 के बाद ईपीएफ में जमा राशि के 60 फीसदी हिस्से पर मिलने वाला ब्याज टैक्स के दायरे में होगा, जबकि मूल रकम पर कोई कर नहीं लगेगा। इस प्रस्ताव का असर उन 70 लाख कर्मचारियों पर भी पड़ेगा जो निजी कंपनियों में मोटी तनख्वाह पाते हैं। मंत्रालय के मुताबिक पंजीकृत प्रोविडेंट फंड और नेशनल पेंशन सिस्टम से 40 फीसदी रकम पर कर नहीं लगेगा। बाकी बची 60 फीसदी रकम को एनुइटी में निवेश कर टैक्स से बचा जा सकता है। भारतीय मजदूर संघ समेत केंद्रीय कर्मचारियों के 11 संगठन इन प्रस्तावों का विरोध कर रहे हैं और इसे एक तरफा श्रम सुधार बता रहे हैं। इन संगठनों ने 10 मार्च को देशव्यापी हड़ताल की योजना भी बनाई है।
पूरा ट्रेड यूनियन को, ट्रेड यूनियनों इनके खिलाफ है। हम संघर्ष के रास्ता पर चलेंगे, ये वापस करना ही होगा। अभी ये सरकार जल्दी से जल्दी ये प्रपोजल को वापस देना है।
Today I was told that they have given a clarification.
विपक्षी दल भी कर्मचारी संगठनों के साथ खड़े नजर आ रहे हैं।
That is on the interest, you know, they are going to charge. Meaningless, is a retrograde step and totally, you know, totally against the social security schemes of the government.
फिलहाल ईपीएफओ पर किसी तरह का ब्याज नहीं लगता है। वहीं नेशनल पेंशन स्कीम से पैसा निकालते वक्त टैक्स देना होता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
NDA सरकार के विदेश नीति पर ज्यादा जोर होने के बावजूद बजट में विदेश मंत्रालय के आवंटन में बड़ी कटौती की गई है। पड़ोसी देशों को दिए जाने वाले अनुदान में भी भारी कमी की गई है। विदेश मंत्रालय की संसदीय समिति का कहना है कि इससे दुनिया में भारत की राजनयिक पहल पर असर पड़ सकता है।
ज्यादा आवंटन की उम्मीद लगाए बैठे विदेश मंत्रालय को बजट से निराशा हाथ लगी है। पिछले दो सालों में भारत की तरफ से सार्क और अफ्रीका समेत कई गरीब देशों को सहयोग और सहायता के वादे किए गए थे। ऐसे में मंत्रालय को इस साल के बजट में विशेष आवंटन का इंतजार था, लेकिन हुआ इसका उल्टा। इस साल के बजट में पिछले साल के मुकाबले तीन करोड़ रुपए कम दिए गए हैं और ये स्थिति तब है जब विदेश मंत्रालय से जुड़ी संसदीय समिति ने पिछले दिनों बजट में इजाफे की अनुशंसा की थी।
When they ask for their annual expenditure every year, the Ministry of Finance gives them half. I'm not exaggerating. It is little more than half of what the ministry judges necessary. So everything is functioning on an absolute shoestring. Again, this affects our effectiveness.
सबसे ज्यादा कमी नेपाल को दिए जाने वाले आर्थिक सहयोग में की गई है। पिछले साल नेपाल को 420 करोड़ रुपए दिए गए थे, जबकि इस साल उसे 300 करोड़ रुपए मिलेंगे। इसी तरह बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान और अफगानिस्तान के बजट में भी कमी की गई है, जबकि इन चारों देशों के मामले में भारत की विदेश नीति सही पटरी पर चल रही है।
Problems we have is that whenever the government has, for example, a fiscal deficit that it wants to bridge, it may cut, for argument's sake, 10% from all ministries. Our point is you cannot do that to a solemn national commitment.
हालांकि म्यांमार और मालदीव के लिए बजटीय सहायता बढ़ा दी गई है। म्यांमार को अब 250 करोड़ की जगह 400 करोड़ रुपए दिए जाएंगे, वहीं मालदीव को 25 की जगह 40 करोड़ रुपए मिलेंगे। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कहा है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को बनाने और उसे मजबूत करने के लिए आपसी जुड़ाव का फॉर्मूला सबसे कारगर है और भारत ने इसी रास्ते पर चलकर विश्व में एक अलग पहचान बनाई है। विदेश मंत्री ने दिल्ली में आयोजित रायसीना डायलॉग सम्मेलन के उद्घाटन के मौके पर यह बात कही।
भारत के विकास, रोजगार और सफलता का श्रेय आपसी जुड़ाव जैसे फॉर्मूले को जाता है। रायसीना संवाद 2016 के उद्घाटन समारोह के मौके पर ये बातें विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कही। उन्होंने कहा कि इस रास्ते पर चलते हुए भारत ने न सिर्फ एशियाई देशों से अपने संबंध प्रगाढ़ किए हैं, बल्कि दुनिया के देशों से भी संबंध बनाने में सहूलियत हुई है।
Connectivity is not just key to India's development ambitions, but an important and integral aspect of its vision for international cooperation.
It will drive our interests and relationships in Asia and beyond.
सम्मेलन में हिस्सा लेने आए बांग्लादेश के विदेश मंत्री अबुल हसन मोहम्मद अली ने कहा कि दक्षिण एशियाई देशों के लिए सुरक्षा एक बड़ी चुनौती है और इसके लिए आपसी सहयोग की बहुत जरूरत है।
A peaceful and stable South Asia is required for our own interest as much as it is for the rest of the world. It is imperative that we, the countries in South Asia, join hands and the rest of the world come to our assistance to address our security challenges.
तीन दिन तक चलने वाले इस सम्मेलन में 40 देशों के साढ़े चार सौ प्रतिनिधि हिस्सा ले रहे हैं। सम्मेलन का आयोजन विदेश मंत्रालय और ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन ने किया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
कुछ अहम अंतर्राष्ट्रीय खबरें। सीरिया पर रूस को नाटो ने कड़ी चेतावनी दी है। नाटो ने यूक्रेन और सीरिया में बदतर होते हालात के लिए रूस को जिम्मेदार ठहराया है। NATO commander general Philip Breedlove ने कहा है कि सीरिया को लेकर तुर्की और रूस के बीच तनाव चरम पर है। नाटो के वरिष्ठ कमांडर जनरल फिलिप ब्रीडलव ने रूस पर सीरिया और यूक्रेन में हालात को बदतर बनाने का आरोप लगाया है।
Russia's entry into the fight in Syria has complicated the problem.
वरिष्ठ कमांडर ने रूस पर सीरियाई सरकार की मदद का आरोप लगाते हुए कहा है कि वहां आम लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। यूरोप में अमेरिकी सैनिकों की तैनाती, आर्थिक मदद और समर्थन जुटाने के लिए जनरल फिलिप वॉशिंगटन में हैं।
Russia's entry into the fight in Syria has complicated the problem, changing the dynamic on the Med, in the air, and on the ground. Despite public pronouncements to the contrary, to date Russia has done little to counter Daesh, but a great deal to bolster the Assad regime and its allies.
General Philip ने प्रवासी संकट को जानबूझकर युद्ध के एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने का भी आरोप लगाया है। हालांकि रूस ने पश्चिमी देशों के आरोपों को खारिज किया है। रूस ने कहा है कि सीरिया में उसकी कार्रवाई सिर्फ आईएस आतंकियों के खिलाफ है। नाटो जनरल ने रूस को अमेरिका के लिए भी खतरा बताया है। नाटो जनरल का बयान ऐसे वक्त में आया है जब सीरिया में 27 फरवरी से युद्ध विराम लागू किया जा चुका है। अमेरिका और रूस की पहल से किए गए इस अस्थायी युद्ध विराम को वहां खूनी संघर्ष के खात्मे की दिशा में एक अहम कदम माना जा रहा है। Bureau report, Rajya Sabha TV. America में राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए सुपर ट्यूसडे को 11 राज्यों में हुई वोटिंग के नतीजे और रुझान मिलने लगे हैं। डेमोक्रेटिक पार्टी के दावेदार हिलेरी क्लिंटन ने छह राज्यों में जीत हासिल कर ली है। वहीं रिपब्लिकन पार्टी के डोनाल्ड ट्रंप ने पांच राज्यों में जीत के साथ बढ़त बना ली है। डोनाल्ड ट्रंप टेक्सास और ओक्लाहोमा में मुख्य प्रतिद्वंदी सेनेटर टेड क्रूज से हार गए हैं। वहीं डेमोक्रेटिक पार्टी से दावेदार बर्नी सैंडर्स ने अपनी घरेलू सीट वर्मोंट जीत ली है। दूसरे राज्यों के नतीजे अगले कुछ ही घंटों में आने की उम्मीद है। राष्ट्रपति चुनाव 8 नवंबर को होंगे।
This country belongs to all of us, not just those at the top.
Not just to people who look one way, worship one way, or even think one way.
But if I'm going to win five, I've already won five, but maybe it could be six, seven, eight, nine. Could be nine. Could win nine states tonight. If I'm going to win all of these states with tremendous numbers, and if I'm going to come in the worst is second in the two or three that I might not win, I think, you know, we're a democracy. I think it's awfully hard to say that's not the person we want to lead the party, right?
पिछहत्तर अरब डॉलर की संपत्ति के साथ माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक बिल गेट्स ने दुनिया के सबसे दौलतमंद इंसान का तमगा हासिल किया है। फोर्ब्स पत्रिका ने 2016 के लिए अरबपतियों की सालाना सूची में गेट्स को एक बार फिर पहले स्थान पर रखा है। बीते 22 साल में वो 17 बार इस सूची में पहले पायदान पर रहे हैं। वहीं स्पेन के अमानिको ओर्टेगा सड़सठ बिलियन डॉलर के साथ दूसरे पायदान पर हैं, जबकि अमेरिका के वॉरेन बफेट साठ दशमलव आठ बिलियन डॉलर के साथ तीसरे पायदान पर हैं। मेक्सिको के कार्लोस स्लिम हेलू 50 बिलियन डॉलर के साथ चौथे, अमेरिका के जेफ बेजोस पैंतालीस दशमलव दो बिलियन डॉलर के साथ पांचवें, जबकि अमेरिका के ही फेसबुक के सीईओ मार्क जुकरबर्ग चौवालीस दशमलव छह बिलियन डॉलर के साथ छठे पायदान पर हैं। फोर्ब्स की इस साल की सूची में 1810 अरबपति हैं, जिसमें भारत के मुकेश अंबानी का नंबर छत्तीसवां है। बात क्रिकेट की, एशिया कप टी ट्वेंटी में भारत ने श्रीलंका को पाँच विकेट से हरा दिया है। श्रीलंका पर इस शानदार जीत के साथ भारत एशिया कप के फाइनल में पहुँच गया। एशिया कप में भारत की लगातार तीसरी जीत है। मीरपुर के शेरे बांग्ला स्टेडियम में खेले गए मैच में श्रीलंका ने निर्धारित 20 ओवर में 9 विकेट पर 138 रन बनाए। युवराज और कोहली की शानदार पारी से टीम इंडिया ने इस लक्ष्य को चार गेंद बाकी रहते पाँच विकेट खोकर हासिल कर लिया।
This was the first one. Oh, I love this shot. And then the Yuvraj dismissive shot.
विराट ने सैंतालीस गेंदों में सात चौकों की मदद से नाबाद छप्पन रन बनाए।
Today he came in, the asking rate was eight, he's brought it down to six points.
वहीं युवराज ने 18 गेंदों में तीन चौके और तीन छक्के की बदौलत 35 रन का योगदान दिया। बेहतरीन बल्लेबाजी के लिए कोहली को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। संसद के दोनों सदनों में विशेषाधिकार हनन का नोटिस है। ये तमाम हेडलाइंस है। आइए एक बार फिर से नजर डाल लेते हैं हेडलाइंस पर। संसद के दोनों सदनों में विशेषाधिकार हनन का नोटिस विचाराधीन, विपक्ष आज फिर से उठा सकता है मुद्दा। जेएनयू छात्र करेंगे संसद तक मार्च। जीवन रक्षक दवाओं पर सीमा शुल्क छूट खत्म करने पर सख्त राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, वित्त और स्वास्थ्य मंत्रालय को नोटिस, चार हफ्ते में मांगा जवाब।
आईपीएल के पूर्व कमिश्नर ललित मोदी को भारत लाने की तैयारी, ब्रिटेन से प्रत्यर्पण के लिए ईडी को अदालत से मिली मंजूरी, विदेश मंत्रालय के जरिए आगे की कार्रवाई। अमेरिका में राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए 11 राज्यों में डाले गए वोट, हिलेरी क्लिंटन को छह जबकि ट्रंप को पाँच में जीत, टेक्सास में हारे बर्नी सैंडर्स। और एशिया कप के फाइनल में पहुँची टीम इंडिया, श्रीलंका को पाँच विकेट से हराया, विराट कोहली बने प्लेयर ऑफ द मैच. और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आगे आप देख सकते हैं देश देशांतर। नमस्कार।